सावन के महीने में हर मंगलवार को आने वाले व्रत को मंगला गौरी व्रत कहा जाता है। जैसे कि पार्वती माता को गौरा कहा जाता है और मंगलवार को पार्वती माँ की पूजा होती है, इसीलिए इसे मंगला गौरी का व्रत कहा जाता है। आज हम उसी की कथा कहेंगे और उसकी पूजन सामग्री की वीडियो और उसकी पूजन विधि की वीडियो दोनों मेरे चैनल पर आ चुकी है, आप जाके चेक कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी और ऊपर आई बटन में भी आपको वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। भगवान शिव और माता गौरी को श्रावण मास जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रिय होता है और मंगला गौरी के जो व्रत है वो कुंवारी कन्या और सुहागन महिलाएं दोनों ही कर सकती हैं। ऐसा कहा जाता है कि मंगलवार के व्रत अगर कुंवारी कन्याएं करती हैं तो उन्हें मनवांछित वर की प्राप्ति होती है और अगर सुहागन महिलाएं इसको करती हैं तो उन्हें अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। और जिनकी भी जो है शादी होने में दिक्कत आती है उनको भी मंगला गौरी के ही व्रत बताए जाते हैं। इस व्रत को आप दो तरीके से कर सकते हैं। या तो आप पहले सावन से इसको शुरू करके और हर साल सिर्फ सावन सावन के महीने में ही मंगला गौरी के व्रत करके और पाँच साल में इसका उद्यापन कर सकते हैं, या फिर आप इस साल जैसे जिस भी साल आप शुरू कर रहे हैं एक साल में व्रत उठा करके और पूरे साल अगले सावन तक उसके व्रत को कंटिन्यूसली करेंगे हर मंगलवार को और उसके बाद उसका उद्यापन कर सकते हैं। उद्यापन की भी वीडियो मेरे चैनल पर है, आप जाके चेक कर सकते हैं। और कथा सुनने के लिए आप हाथ में कुछ दाने ले लीजिए, चावल के या फिर गेहूं के, और साथ में थोड़े से फूल ले लें और उसके बाद हम कथा शुरू कर लेते हैं। एक नगर में एक साहूकार और उसकी पत्नी रहते थे। उनके पास सब कुछ था, धन धान्य वैभव राजपाट, परंतु वो दोनों बहुत दुखी रहते थे क्योंकि उनके कोई भी संतान नहीं थी। एक बार उस साहूकार के घर पर एक बहुत ही महान साधु आए। साहूकार और साहूकार की पत्नी ने साधु का बहुत आदर सत्कार किया और जब साधु ने उनसे उनकी कुशल क्षेम पूछी तो साहूकार ने अपनी सारी व्यथा उन्हें कह सुनाई और बताया कि कब उनके घर में बच्चे की किलकारी गूंजेगी, बस इसी बात का दुख उन्हें दिन रात रहता है। तब साधु बोले कि तुम ऐसा करो, मंगलवार से ही माता मंगला गौरी के व्रत और पूजन करो। साधु ने साहूकार को मंगला गौरी के व्रत पूजन की सारी विधि बताई और उसे व्रत करने को कहा। किस्मत से अगले मंगलवार को सावन का मंगला गौरी का ही दिन पड़ रहा था। साहूकार की पत्नी ने मंगला गौरी के व्रत करना आरंभ कर दिया और वो इसी प्रकार से हर बार मंगला गौरी के व्रत करने लगी, माता पार्वती का पूजन करने लगी। उसकी इस श्रद्धा भक्ति को देखते हुए माता पार्वती उससे प्रसन्न हो गई। उसी रात साहूकार को बड़ा विचित्र स्वप्न दिखाई दिया। उसे सपने में आवाज़ आई कि कोई बोल रहा है कि जिस आम के वृक्ष के नीचे गणेश जी हों, उस आम के फल को लाकर अगर तुम अपनी पत्नी को खिलाओगे तो तुम्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी।
अब साहूकार ऐसे वृक्ष की तलाश करने लगा और कई दिनों की मेहनत के बाद आखिरकार उसे ऐसा वृक्ष मिल ही गया जिसके नीचे गणेश जी भगवान की प्रतिमा थी। अब साहूकार ने देखा कि जो फल हैं वो तो बहुत ही ऊंचाई पर लगे हुए हैं। तब साहूकार ने फल तोड़ने के लिए पत्थर मारना शुरू कर दिया। जैसे ही साहूकार ने आम को तोड़ने के लिए पत्थर मारने शुरू करे तो आम तो टूट गए, पर उनमें से एक पत्थर जाकर गणेश भगवान को लग गया और पत्थर लगने की वजह से गणेश भगवान की मूर्ति खंडित हो गई। तब गणेश जी ने क्रोधित होकर उसे श्राप दिया कि हे मनुष्य, तूने अपने स्वार्थ के कारण मुझे चोट पहुंचाई है, तुझे भी इसी प्रकार चोट लगेगी और माता पार्वती के आशीर्वाद से तुझे पुत्र प्राप्ति तो होगी, परंतु मेरे श्राप के कारण वह अल्पायु ही रहेगा और सर्पदंश के कारण वह 21 वर्ष तक ही जीवित रहेगा और फिर सर्प के काटने के कारण वह मर जाएगा। इस आकाशवाणी को सुनकर साहूकार को बहुत दुख हुआ, परंतु वह फिर भी वह आम का फल लेकर अपनी पत्नी के पास गया और उसने वह फल अपनी पत्नी को खिला दिया और उसे इस श्राप के बारे में कुछ भी नहीं बताया। नौ महीनों के पश्चात उसे एक सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई, परंतु साहूकार ना तो खुश हुआ ना ही दुखी हुआ, क्योंकि उसे अपना श्राप याद था। साहूकार और उसकी पत्नी ने उसका नाम मनु रखा और उसे बड़े प्यार से पालने लगे। धीरे धीरे वह बीस वर्ष का हो गया। अब वह अपने पिता के साथ व्यापार में हाथ बंटवाने लगा। एक बार वह दोनों पिता और पुत्र व्यापार से लौटते समय एक गांव के तालाब के किनारे पर पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करने लगे। जब वो पिता और पुत्र भोजन कर रहे थे तभी उन्हें दो कन्याओं की आवाज़ आई जो वहाँ पर कपड़े धोने आई थी। और जब वे बात करने लगी तो साहूकार और साहूकार का बेटा दोनों उनकी बातों को सुन रहे थे। वह लड़की कमला और मंगला थी। तभी कमला ने मंगला से कहा कि मैं अगले मंगलवार को अपने मंगला गौरी के व्रत का उद्यापन करूंगी। तब मंगला ने पूछा कि इस व्रत के करने से क्या होता है? तब कमला ने कहा, तुम भी इसका व्रत करो, यह व्रत बहुत ही अच्छा होता है। इसके करने से मनवांछित वर मिलता है और पति की लंबी आयु होती है। तुम भी सावन के पहले मंगलवार से इस व्रत को करना। वहीं पेड़ के नीचे बैठे हुए पिता और पुत्र उनकी सारी बातें सुन रहे थे। तभी साहूकार ने मन में विचार किया कि कमला नाम की लड़की से ही मैं अपने बेटे की शादी करूंगा, यही मेरे पुत्र के लिए उचित है और यह मंगला गौरी के व्रत भी करती है और इसके मंगला गौरी के व्रत के कारण ही मेरे पुत्र की जो आयु है वह अधिक हो जाएगी और मेरा श्राप भी खंडित हो जाएगा। तब साहूकार ने अपने विचार के बारे में पुत्र से पूछा तो पुत्र ने भी अपनी सहमति दे दी। फिर वह पिता और पुत्र उस लड़की के पीछे पीछे उसके घर तक चले गए।
और फिर उस लड़की के पिता, जो कि एक बहुत बड़े साहूकार थे, उनके सामने अपना विचार प्रकट किया तो उन्होंने भी सहमति प्रकट की। अब एक शुभ मुहूर्त निकालकर उन दोनों का विवाह कर दिया गया। अब उन दोनों ने अपना घर संसार शुरू कर दिया। विवाह के बाद भी कमला ने माँ मंगला गौरी के व्रत करने समाप्त नहीं करे। वह अभी भी माँ मंगला गौरी के व्रत करती रही और वह नियम से ही व्रत करती थी। उसके इसी व्रत के वजह से माँ मंगला गौरी उस पर प्रसन्न हुई और एक दिन स्वप्न में दिखाई दी और बोली, पुत्री, मैं तेरे व्रत से बहुत प्रसन्न हूँ, लेकिन तेरे पति की अल्पायु है और अगले मंगलवार को एक सर्प तेरे पति के प्राण लेने आएगा। परंतु जब वह सर्प आए तो तू एक प्याले में मीठा दूध रख देना और एक कोरा मटका रख देना। वह पहले दूध पिएगा और फिर मटके में जाकर बैठ जाएगा। जब वह मटके में चला जाए तब तू ऊपर से मटका बंद कर देना। इस प्रकार से तेरे पति के प्राण बच जाएंगे। इस बारे में कमला ने घर में किसी को भी कुछ नहीं बताया। और फिर अगला मंगलवार का दिन आया और जैसा माँ मंगला ने बताया था वैसा ही हुआ। सर्प आया, तब कमला ने एक प्याले में मीठा दूध रख दिया और एक कोरा मटका रख दिया और जैसे ही सांप उस मटके में जाकर बैठा तो मंगला ने ऊपर से ढक्कन लगा के बंद कर दिया और जाकर सांप को जंगल में छोड़ आई। जब वह वापस आई तो उसका पति जीवित रह गया। उसने यह बात सबको बताई। सारे गांव में ढिंढोरा पिट गया और सारे गांव की औरतें कमला के पास आई और सभी ने उससे इसका कारण पूछा। तब कमला ने बताया कि यह सब माँ मंगला गौरी की कृपा से ही हुआ है। माँ मंगला गौरी ने ही मेरे पति के प्राण बचाए हैं। फिर सभी गांव वाली औरतों के पूछने पर माँ मंगला गौरी के व्रत को किस प्रकार से किया जाए सबको कमला ने बताया और फिर सबने ही माँ मंगला गौरी का व्रत प्रारंभ कर दिया। तो जैसे हे मंगला गौरी माता, आपने कमला के पति के प्राणों की रक्षा करी, उसका अटल सुहाग करा, ऐसा ही सबके कह करना, कहते सुनते ना हुंकारा भरते ना। इस प्रकार से माँ मंगला गौरी की कथा संपूर्ण होती है। इसके बाद हम एक छोटी सी विनायक महाराज की, गणेश महाराज की कथा कर लेंगे और फिर सूर्य को अर्घ दे देंगे। तो इस प्रकार से आप बहुत ही सरल तरीके से माँ मंगला गौरी का पूजन और व्रत कर सकते हैं। इसी प्रकार की और वीडियोस भी आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएंगी। पाठ पूजा से रिलेटेड कथा आदि सबकी जो वीडियो हैं मैंने डाल रखी हैं, आप जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें।